जब आप मॉडल ट्रेन कर रहे होते हैं ना, तो दो कॉन्सेप्ट से आपका बहुत ज़्यादा पाला पड़ता है। उन दोनों कॉन्सेप्ट्स को दो मिलते जुलते नाम दिए जाते हैं। एक का नाम होता है overfitting, एक का नाम है underfitting. ठीक है, मिसाल मैं आपको देता हूँ। आपने क्या किया, आपने एक शर्ट ली, टेलर्ड शर्ट जिसे बोलते हैं, शर्ट आपने एक दर्जी से सिलवाई, ऑब्वियसली वो उसकी सारी पैमाइश आपको पूरी आती है। लेकिन इसी तरीके से जब आप एक मार्केट में जाते हैं, कभी ज़िंदगी में ऐसा नहीं होता कि वो शर्ट जो आप लें वो पूरी एन फिट आपको आए, लेकिन वो उसके करीब ज़रूर होती है जो आपको फिट आने वाली होती है। इसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। से फॉर एग्जांपल आपको अगर मीडियम साइज़ आता है, मेरे साथ अक्सर ऐसा होता है कि बाजू जो हैं वो छोटे पड़ जाते हैं क्योंकि मेरे बाजू थोड़े से लंबे हैं। अगर मैं लार्ज लेता हूँ तो यहाँ से खुली हो जाती है, ठीक है। अगर मीडियम लेता हूँ तो ऑब्वियसली जब आप बैठते हैं उठते हैं तो आपको वो तंग करती है शर्ट। तो इसके मुराद ये है, तो जब जब डिफरेंट कंपनी साइजेस बना रही होती हैं, मीडियम हो गया, स्मॉल हो गया, लार्ज हो गया, तो वो डेटा के बेस पे बना रही हैं। से फॉर एग्जांपल यूएसए का जो लार्ज होगा वो यूके के लार्ज से बड़ा होगा। इसी तरीके से जर्मनी का जो मीडियम है वो इटली के मीडियम से डिफरेंट है। पाकिस्तान का जो मीडियम साइज़ है वो यहाँ के मीडियम से डिफरेंट है। सो there are differences, और वो डिफरेंसेस किस बेस पे हैं, वो डेटा के जनरलाइजेशन के ऊपर हैं। अब डेटा जनरलाइज होना क्या होता है मैं आपको भी बताता हूँ। मेरे पास एक डेटा है, ठीक है, मैं यहाँ पे डेटा को प्लॉट करता हूँ। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक डेटा आ गया, ये मैंने इसको स्कैटर प्लॉट के ऊपर ड्रॉ किया, यहाँ पे है जी फूड और यहाँ पे है वेट, यानी कि खाना खाने से वेट कितना बढ़ता है। और ये मैंने डिफरेंट बंदों का खाना की बेस पे उनका वेट मैंने मेजर करके ये स्कैटर प्लॉट एक बना लिया, ठीक है। तो ये ज़ीरो है तो ये स्कैटर प्लॉट बना लिया। अब होगा क्या, जब machine learning मॉडल ट्रेन हम करते हैं ना, तो हम हम ये समझ रहे होते हैं कि वो हर एक डेटा पॉइंट को रीड कर रहा है, यानी कि हमारे पास ये वाला जो सारा डेटा है ना, उसको वो इस पॉइंट पे गया, इस पे, इस पे, इस पे, इस पे, इस पे गया, इस पे गया, इस पे गया, इस पे, इस पे, इस तरीके से वो सारे डेटा पॉइंट्स में से गुजरा, ठीक है। ये हमारा एक कॉन्सेप्ट होता है कि इस तरीके से डेटा पॉइंट्स में से पूरा एक मॉडल जो है, हर किसी मॉडल इसको लर्न करके उसके बाद हमें क्या देता है, एक इक्वेशन दे रहा है, या हमारे पास एक फाइनल मॉडल आ रहा है जिसकी बेस पे हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि फूड कितना खाने से वेट कितना बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन होता अक्सर क्या है, आपका लाइनें ऐसे नहीं जाती, ऑब्वियसली वो सारे डेटा को रीड करता है, लेकिन सेंटर में एक ऐसी लाइन बनती है जिससे सभी डेटा पॉइंट खुश होते हैं, ठीक है। इस जो सेंटर वाली लाइन है ये जनरल लाइन है, जनरल।
और ये जो लाइन आपको एक इक्वेशन देगी, आपको भी पता है जब हम लाइन ड्रॉ करते हैं हमारे पास एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आता है जो मैथमेटिक्स के लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था। ये जो इक्वेशन होगी इसी को हम बोलते हैं एक मॉडल। अब ये जो सेंटर वाला रेड कलर वाला मॉडल है ना, this is more generalised model, ठीक है। लेकिन अगर आप दूसरा मॉडल देखें वो बहुत स्पेसिफिक हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो ब्लू वाला मॉडल है ना, ये सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए चल सकता है जिन लोगों का हमने डेटा कलेक्ट किया था। और इस कॉन्सेप्ट को हम बोलते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा फिट मॉडल है, लेकिन उन लोगों के लिए जिनका हमने डेटा कलेक्ट किया था। यानी कि we can not generalise this model to those people, ये ब्लू वाला मॉडल टू दोज पीपल जिनका डेटा हमारे पास नहीं है, यानी कि अननोन वैल्यूज़ के लिए ये बहुत ही गलत रिजल्ट देने वाला है, क्योंकि ये उन डेटा पॉइंट्स को बहुत अच्छे से समझ चुका है और उन्हीं पे डेटा अच्छा चल रहा है। ऑन दी अदर साइड जो रेड वाला है ये हर एक डेटा पॉइंट को खुश रख रहा है, यानी, यानी कि अगर मेरे पास यहाँ पे कोई डेटा पॉइंट आ जाएगा ना, इसकी भी ये वैल्यू मुझे दे देगा, यहाँ पे आएगा इसकी भी, यहाँ पे आएगा इसकी भी, यहाँ पे आएगा इसकी भी। लेकिन अगर ब्लू वाला यहाँ पे आ जाता है तो ये इधर को घूमने लग जाएगी ये वाली लाइन, और इस बेस पे हमें डेटा मिलेगा, पूरे का पूरा मॉडल चेंज हो जाएगा, ठीक है। सो हमने क्या करना होता है, हमेशा जनरलाइज मॉडल लेना होता है which can actually work on the unknown data, क्योंकि हमारा काम तो यही है ना कि अननोन को प्रिडिक्ट किया जाए, ठीक है। अननोन डेटा को प्रिडिक्ट करने के लिए हमें जनरलाइज मॉडल चूज करना होता है, और उस एक कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमारे पास दो किस्म की वैल्यूज़ आती हैं जब भी हम एक मॉडल को ट्रेन करते हैं। Let's see those things. वो हैं जनाब आपकी, सॉरी ये ना मेरे पास कुछ ज़्यादा ही मसला कर रहा है, खैर मैं इसको यहाँ पे ले आता हूँ, मैं इसको दोबारा से सेट करता हूँ, just give me one second. ये आज कुछ ज़्यादा ही मसला कर रहा है, वन नोट, ओके। तो यहाँ पे अगर आप गौर करें हमारे पास दो कंसेप्ट आते हैं, एक होता है overfitting और एक होता है underfitting, ठीक है। अब overfitting एंड underfitting में क्या फ़र्क है वो देखते हैं। अ मॉडलिंग एरर, ये एक एरर होती है that occurs when a model is too complex and learns the noise and details in training data, ठीक है। यानी कि एक ऐसा मॉडल जो यहाँ पे नॉइज एंड बाकी चीज़ों को भी लर्न कर लेता है। यानी कि अगर कोई पॉइंट यहाँ पे आउटलायर भी है, ये इसको भी लर्न कर ले, यहाँ पे है ये इस तरफ भी घूम आए। तो जब ये ऐसा काम होता है, when a model learns the noise and details in training data, तो एक एरर आती है, modelling error, to the extent that it negatively impact the performance. तो इतना नेगेटिवली ये इम्पैक्ट करता है परफॉर्मेंस को of the model on new data, जिसको हम बोलते हैं overfitting. overfitting क्या होगी? जब नॉइज एंड डिटेल्स को डेटा लर्न कर ले। A model that performs exceptionally well on the training data but poorly on the testing data, ठीक है, यानी कि जिस डेटा पे ये ट्रेन किया गया है उसी पे अच्छा परफॉर्म करे, इसको हम बोलते हैं overfitting. यानी कि आपको ओवरली फिट आ गई है चीज़, ठीक है, यानी कि इतनी फिट आ गई है कि कोई और नहीं पहन सकता। इसकी मिसाल मैंने जो आपको दी थी, अगर आप एक टेलर्ड शर्ट बनवाएँ वो आपको ही पूरी आएगी, आपके छोटे भाई को नहीं आने वाली, या तो फट जाएगी या तो उसके बहुत ज़्यादा लूज़ होगी। क्यों? क्योंकि वो आपके डेटा की बेस पे बनी है कि आपका साइज़ क्या है, बाजू का साइज़ कितना है, आप किस तरीके से शर्टें पहनते हैं और whatever you have done in the, uh, in the measurement process. तो overfitting इसे बोलते हैं। तो overfitting का कॉन्सेप्ट अब आपको समझ आ गया कि जब आपके कपड़े सिर्फ आपके लिए हों, जनरल पब्लिक ना पहन सके। इसी तरीके से ऐसा मॉडल जो सिर्फ उसी के लिए हो जिस पे वो ट्रेन किया गया और उसी पे परफॉर्म करे, अननोन पर्सन पे परफॉर्म ना करे। अच्छा, इसको बोलते हैं हम overfitting. अब चलते हैं हम underfitting की तरफ। Underfitting क्या होती है? Underfitting बहुत आसान है। This covers, this occurs when a model is too simple, unable to capture the underlying patterns of the data and therefore performs poorly on both training and new data. यानी कि आप एक ऐसा मॉडल बनाएं जो इतना जनरल हो जाए कि वो कुछ भी इसमें रैंडमनेस जो है इस डेटा की वो कैप्चर ही ना कर पाए, ना ही ट्रेनिंग की ना ही दूसरे की। यानी कि इतना ही सिंपल हो गया, यानी कि ये बता रहा है सिर्फ डेटा इस इक्वेशन में आ रहा है, but if you see data फैला हुआ है, तो इसको हम बोलते हैं underfitting. तो ना तो ऊपर वाला होना चाहिए सीन या ये वाला, तो बिल्कुल सेंटर में होना चाहिए मॉडल, ना तो ओवरफिट हो ना अंडरफिट हो। तो ये दोनों एरर्स क्या करती हैं, आपके ट्रेनिंग और टेस्टिंग डेटा में से एक को अच्छा परफॉर्म नहीं करने देती। A linear regression model trying to fit on non linear data, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल लीनियर डेटा क्या होगा? लीनियर डेटा कुछ इस तरीके से डेटा होगा कि आप डेटा को इस तरीके से ड्रॉ करें, ठीक है, ये आपका लीनियर डेटा है, ये लीनियर डेटा हो गया, ये लीनियर रिग्रेशन इस पे काम करेगी। अगर डेटा हर जगह फैला हुआ है, आप उसमें से एक लाइन गुजार रहे हैं जो नॉन लीनियर डेटा की टाइप है, तो ये नॉन लीनियर डेटा होगा। ये नॉन लीनियर है, यानी कि लीनियर ट्रेंड नहीं दिखा रहा, यानी कि इनका जब कोरिलेशन करें तो वो ज़ीरो के करीब आए, जो हमने कल पियर्सन कोरिलेशन पढ़ा था कल परसों, उसकी मैं बात कर रहा हूँ। So this is how you actually measure the overfitting and underfitting. ये दो एग्जाम्पल्स आपको याद रहेंगे, Overfitting की और underfitting की। होपफुली ये आपको याद रहेंगी। Overfitting एंड underfitting का कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा हम यूज़ करने वाले हैं, इस वजह से इसको मैंने स्टार्ट में ही आपको बता दिया। यहाँ तक आपको क्लियर है जी overfitting एंड underfitting. और ये कॉन्सेप्ट आपने दिमाग में भी रखना है कि overfitting तब होती है जब ट्रेनिंग डेटा पे इतना मॉडल अच्छा ट्रेन हो जाए कि अननोन को वो पूरा ना आ सके। On the other side underfitting ये है ना तो ट्रेनिंग पे चले ना ही वो अननोन पे चले, सिंपली इतना ज़्यादा सिंपल हो जाए। तो हमने ना तो बहुत कम्प्लेक्स करना है मॉडल, ना बहुत कम कम्प्लेक्स करना है। We have to find a fine method inside, fine line inside. ठीक हो गया जी, समझ आ गई? लाइक कर दें अगर नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया हुआ, और अगले लेक्चर में हम आ रहे हैं।